रांची में सेंट्रल लाइब्रेरी की दीवार गिर जाने से एक छात्र की मौत हो गई है। छात्र की पहचान मंतोष बेदिया के रूप में हुई है। वह रामगढ़ का रहने वाला था और जेई की पढ़ाई कर चुका था, सिविल इंजीनियरिंग की पढ़ाई कर चुका था। सरकारी जेई के लिए वह तैयारी करता था। यहाँ पर देखिए आप, सेंट्रल लाइब्रेरी है, इसी सेंट्रल लाइब्रेरी में हर दिन पढ़ाई करने के लिए आता था। जैसे ही इस घटना की जानकारी छात्रों को मिली, छात्र सड़क पर उतर गए हैं और यहाँ पर लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। ये तस्वीर आप देख सकते हैं कि एक भी गाड़ी को इधर आने जाने नहीं दिया जा रहा है। इस वक्त हमारे साथ मंतोष बेदिया के भाई हैं। क्या नाम है आपका?
मेरा अजय कुमार बेदिया है।
वो आपके भाई थे?
हाँ, वो मेरा मामा का बेटा थे।
मेरा भाई।
हाँ जी।
क्या पता चला कैसे हुआ ये?
ये पता चला कि अभी थोड़ा देर पहले हमको पता चला कि लाइब्रेरी, हम लोग तो रेगुलर बात होता रहता था कि शाम में, फिर आज पता चला कि नहीं से वो लाइब्रेरी साइकिल खड़ा किया और जो बिल्डिंग का जर्जर हुआ था पूरा चारों तरफ जर्जर हो गया है। वो कभी एक बार मेरे साथ भी हादसा हुआ, जैसे हम खड़ा किया साइकिल उसके बाद वो जस्ट गिरा था। फिर आज मेरा भाई के साथ हुआ, जैसे खड़ा हुआ रखा साइकिल, वो निकलने के क्रम में जर्जर वाला जो ऊपर से ऊपर से उसके माथे में गिर गया। कुछ लोग भाई लोग लेके ले गए रिम्स, रिम्स ले जाते समय शायद उसका डेथ हो गया।
क्या पढ़ाई किए थे ये मंतोष?
मंतोष बेदिया जेई का सिविल इंजीनियर किए थे।
कहाँ से किए?
ये लातेहार से किए थे।
तो ये हर दिन यहाँ पर ए, सरकारी के लिए तैयारी करने के लिए आते थे?
हाँ हाँ, तैयारी करने के लिए आते थे।
उनके घर में कौन है, कितना भाई बहन है?
उसका तीन भाई तीन भाई है और एक बहन है।
ये सबसे बड़ा था या छोटा था?
ये है मंझला थे। हाँ।
पिताजी इसके क्या करते?
पिताजी उसका छोटा मोटा काम करते हैं, मतलब कि खेती गृहस्थी, ज़्यादा खेत भी नहीं है, थोड़ा लेबर कुली वाला काम करते हैं।
मुश्किल से पढ़ाए होंगे।
हाँ, मुश्किल से ये खुद अपना सेल्फ डिपेंड से ट्यूशन पढ़ाते थे घूम घूम के तीन चार जगह। शाम को चार बजे निकलते थे, आठ बजे अथी रूम आते थे।
अच्छा, यहाँ दिन भर पढ़ाई करते थे, उसके बाद शाम को ट्यूशन पढ़ाते थे।
चार बजे ट्यूशन पढ़ाते थे, फिर आठ बजे आठ बजे आते थे। कभी कभी तो ट्यूशन पढ़ा के आते थे आठ बजे, दस बजे यहाँ से निकलते थे।
आप लोग क्या मांग करते हैं?
हम लोग मांग करेंगे कि उसके कुछ मुआवजा के लिए सरकार से कुछ मुआवजा दे, उसके लिए एक सरकारी नौक, नौकरी चाहिए।
घर वालों को आप लोग सूचना दिए?
हाँ, घर वालों को अभी फ़ोन किए हैं, सूचना दे चुके हैं हम।
तो देखिए, दुखों का पहाड़ ये टूट पड़ा है, क्योंकि जैसा कि उनके ममेरे भाई बता रहे हैं कि मंतोष बेदिया जो है वो दिन भर यहाँ पर पढ़ाई करते थे, शाम को जाकर ट्यूशन पढ़ाते थे, अपना खर्च निकालते थे, उसी में से कुछ पैसा घर भी भेजते थे। आप समझ सकते हैं कि इस परिस्थिति में रहते हुए वो फिलहाल आगे की सरकारी नौकरी की तैयारी करने के लिए जिस लाइब्रेरी में आते थे उसी लाइब्रेरी ने उनकी जान ले ली है। कई छात्र हैं, लगातार उनके मन में गुस्सा जो है फूट रहा है। क्या बोलेंगे आप, उन मिले थे उनसे कभी?
मिले तो नहीं थे, लेकिन हम लोग हमेशा उसको देखते थे, लाइब्रेरी में आते थे, वो तैयारी करते थे और अच्छा होनहार स्टूडेंट था, तेज़ तर्रार स्टूडेंट था।
हमेशा पढ़ने में अच्छा देखते थे। और ये क्या बोलेंगे कि उसके साथ में दुखद घटना हुआ तो सरकार को इसके लिए उचित मुआवजा दे।
देखिए, हमें ये पता चला कि झारखंड के अनेक अनेक ज़िलों से, हर एक गांव से छात्र इस सेंट्रल लाइब्रेरी में पढ़ने आते हैं, हम भी पढ़ने आते हैं। और हमारा जो मित्र संतोष बेदिया था वो पढ़ने में एक होनहार छात्र था और अभी बीटेक भी किया हुआ था और सिविल इंजीनियरिंग जो निकला हुआ है परीक्षा, उसका तैयारी करने वो आता था। गांव से साइकिल चला करके वो इस सेंट्रल लाइब्रेरी में पढ़ने आता था। वो अपना लाइब्रेरी के पास अपने साइकिल को पार्क कर रहा था, तभी ऊपर से इन भ्रष्ट कर्मचारियों के द्वारा जो ये विश्वविद्यालय का ये सेंट्रल लाइब्रेरी बनाया गया है, जर्जर व्यवस्था में दीवार टूटता है और छात्र का वहीं पर स्पॉट डेथ हो जाता है। हमारे छात्रों का मांग है कि संतोष बेदिया के घर के जो भी मेंबर हैं उन्हें जल्द से जल्द मुआवजा प्रोवाइड करवाया जाए और इस सेंट्रल लाइब्रेरी और रांची विश्वविद्यालय में एक सरकारी नौकरी उसे जल्द से जल्द उपलब्ध करवाया जाए। इन करप्टेड कर्मचारियों के कारण छात्र बेहाल नहीं होंगे। छात्र अगर बेहाल होंगे तो हमेशा विश्वविद्यालय का ताला ठप रहेगा। और अजीत सिन्हा जो रांची विश्वविद्यालय के कुलपति हैं, उनसे हमारा मांग है कि वो छात्रों के बीच में आए। वो रांची विश्वविद्यालय के कुलपति हैं, ना कि हजारीबाग के कुलपति हैं। अगर उनका घर वहां पर है तो वो आज अपना यहाँ त्याग पत्र दे और अपने घर हजारीबाग में जा करके रहे, ना कि सेंट्रल लाइब्रेरी का और रांची विश्वविद्यालय को वो प्रदूषित करे।
बिल्कुल आप देख सकते हैं कि छात्रों के मन में जो है लगातार आक्रोश यहाँ पर हो रहा है। क्या क्या कौन है?
हम जगदीश चंद्र महतो छात्र हैं, स्टूडेंट यहाँ लाइब्रेरी में रेगुलर अध्ययनरत हैं।
क्या बोल रहे हैं आप?
हम लोग हम लोगों का डिमांड है कि मंतोष बेदिया एक होनहार स्टूडेंट था, बीटेक किया हुआ स्टूडेंट था और वो जिस तरह से पढ़ाई के प्रति वो लगन था और सरकारी नौकरी के प्रति, तो हम लोग भी चाहते हैं कि उसका आश्रित को एक सरकारी नौकरी मिले और एक संतोषजनक मुआवजा दिया जाए सरकार की तरफ से। और वीसी महोदय से, हम लोग डीसी महोदय से, सरकार से भी बोलना चाहते हैं कि इस तरह का दुखद घटना जो लाइब्रेरी लाइब्रेरी जैसा मतलब जगह में हो रहा है, तो और जगह का गांव देहात का व्यवस्था कैसी होगी, सोचने लायक है। जो राजधानी रांची में इधर श्यामा प्रसाद मुखर्जी विश्वविद्यालय और ये रांची यूनिवर्सिटी के अधीन आते हैं, उस जगह में अगर इस तरह की लचर व्यवस्था होगी तो ये सोचनीय जगह है और जल्द से जल्द मंतोष बेदिया का परिवार को न्याय मिले।
तो बिल्कुल अब न्याय की लड़ाई शुरू हो चुकी है। यहाँ पर पुलिस प्रशासन की टीम पहुंची है और लगातार यहाँ पर जांच किया जा रहा है। आप सामने देख सकते हैं पुलिस फोर्स को यहाँ पर लगाया गया है। एक बार जो घटना स्थल है वो भी दिखा दें। आप देखिए कि सामने यही केंद्रीय पुस्तकालय सेंट्रल लाइब्रेरी है, जिसमें हर दिन पढ़ाई करने के लिए संतोष बेदिया यहाँ पर आया करते थे। और यहाँ आने से पहले वो इसके ठीक कोना में वहाँ पर साइकिल कॉर्नर पे खड़ा कर रहे थे, तभी ऊपर से ये छज्जे की जो दीवार है वो उनके सर पर गिरी और यहाँ पर जब वो घायल हुए तो उन्हें रिम्स ले जाया गया और वहाँ पर डॉक्टरों ने उन्हें मृत घोषित कर दिया। तो आप समझिए कि जिस सेंट्रल लाइब्रेरी में अपना भविष्य बनाने के लिए छात्र आते हैं, जीवन बनाने के लिए आते हैं, उसी सेंट्रल लाइब्रेरी ने आज एक छात्र की जान ले ली है। और यही वजह है कि छात्रों का गुस्सा जो है वो फूट पड़ा है और वो कह रहे हैं कि लाइब्रेरी की देखरेख सही से नहीं होती है और यही वजह है कि ये ऐसी घटनाएं यहाँ पर हर दिन घट रही है, लेकिन किसी का कोई ध्यान नहीं है।
बायोम जो है मेडिकल प्रिपरेशन का एकमात्र संस्थान, जहां है complete digital classrooms, video lectures, student tracking system, library facility and 100% result oriented rankers batch.
Biome Hinoo एवं नगरा टोली रांची।
The Followup.in. Like, share, and subscribe. www.thefollowup.in.